श्रीमद् भगवद गीता का तृतीय अध्याय कर्मयोग। इसमें क्या होता है, सबसे पहले फर्स्ट श्लोक में अर्जुन श्री कृष्ण भगवान से सवाल करते हैं। क्या सवाल करते हैं? अर्जुन कहते हैं कि अगर भगवान श्री कृष्ण इंटेलिजेंस यानी कि बुद्धि को सकाम कर्म से श्रेष्ठ समझते हैं तो फिर वो अर्जुन को युद्ध करने के लिए क्यों कहते हैं? तो इस तरह से अर्जुन के मन में ये कंफ्यूजन कैसे आता है? इससे पहले क्या होता है, भगवान श्री कृष्ण अर्जुन को बुद्धि के बारे में बताते हैं और योग के बारे में बताते हैं और बताते हैं कि किस तरह से बुद्धि के द्वारा हम अपनी इंद्रियों को वश में कर सकते हैं और किस तरह से भगवत भक्ति के कारण जो है कर्मों के फलों से मुक्ति मिलती है। इस तरह से और साथ में भगवान श्री कृष्ण अर्जुन से कहते हैं कि अर्जुन युद्ध करे, यानी कि कर्म करे। ये सब सुनकर अर्जुन कंफ्यूज हो जाते हैं। उन्हें लगता है कि भगवान बुद्धि के बारे में भी बता रहे हैं, भक्ति के बारे में भी बता रहे हैं और साथ में युद्ध करने के लिए भी कह रहे हैं। नेक्स्ट श्लोक में देखते हैं कि अर्जुन ने भगवान श्री कृष्ण से क्या सवाल किया है। द्वितीय श्लोक में अर्जुन भगवान श्री कृष्ण से कहते हैं कि my intelligence is bewildered by your equivocal instruction. Arjun ने क्या कहा है कि मेरी बुद्धि is bewildered, चकरा गई है, मोहित हो गई है, by your equivocal instruction. Equivocal होता है अनेकार्थक, आपके अनेकार्थक उपदेशों की वजह से मेरी बुद्धि चकरा गई है, मोहित हो गई। बिविल्डर्ड होता है चकरा जाना, मोहित हो जाना। फिर है therefore please tell me decisively, इसलिए कृपा करके टेल मी मुझे बताएं, डिसाइसिवली होता है निश्चित रूप से, निश्चित रूप से मुझे बताएं, which will be most beneficial for me, कि मेरे लिए मोस्ट बेनिफिशियल क्या रहेगा, यानी कि मैं भक्ति करूं या कर्म करूं, युद्ध करूं, क्या करूं। तो इस तरह से भगवान श्री कृष्ण अर्जुन के सवालों का जवाब किस तरह से देते हैं, ये हम नेक्स्ट श्लोक नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण।